जरजर पुल पर हो सकता है बड़ा हदसा विकास खंड हासीरन में इस्तिते जरजर पुल बेटिस काल में हुआ था पुल का निर्माल बेटिस शासन काल के जूनियर इंजिनियर मिस्टर हुयूम के द्वारा कराया गया था निर्माल बेटिस शासन काल 1851 में इस पुल का हुआ था निर्माल कारे अंग्रेजों के शासन काल में बनी इमारत शलक पुल आज भी परकरार 170 वर्स बीत जाने के बाद भी शासन वा प्रशासन ने नहीं ली शुद्ध हादिसे को दावत देता जरजर पुल ये थी डिडिट टुडे के लिए कन्नौस से सुमित मिश्रा की रिपोर्ट अमारे आग राम मकसरण के अंतरगत इस पुल का निर्मार विटिश सासन काल में सन 1851 में किया गया था जिसकी आज जरजर दुर्दसा है कई बार सिकायत करने के बाद जूद भी सासन एदव प्रसासन मौन है कोई भी निर्मार कार पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है कभी भी किसी वी वप्त कोई भी बड़ा हादसा हो सकता है जिसके लिए सासन को चाहिए कि तक काल प्रवारी कारवाई कर पुल का निर्मार कराने के लिए सिग्जा सीथ कारवाई श्रुकित करें सर बिटे। सासन काल में किस एंजीनियर दोरा यह बनवाया गया था उसमें बिटेट यस प्ल के नीचे अ पत्थर की समारिका लगी हुई है जिसपर मिर्फर यूंम अजी आद्धी बिटे सासन काल में यह रृमा कराया गया था इसमें आसा जो है आज जो है लोगाना लेको कशी साने हो गई है इसमें एक पहले जो है टिक गरा था उसमें जो है एक आनमी जो है बर्भी करिक गरा था और इसकी छत जो है बाब जजर पड़ी हुई है